Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना प्याज से खुस्का की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी और पुलाव की जो ये मिठास है ना, बहुत अच्छी लगती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए, पहले हमें पतीले को चढ़ा देना है, उसमें सौ ग्राम तेल डाल देना है। उसके बाद हमें इसमें खड़ा मसाला डालना है और फिर हमें क्या करना है, जब खड़ा मसाला डाल दे तो गैस का फ्लेम को हाई कर देना है और ये जब हल्का ब्राउन हो जाए तो इसमें डाल देना है एक चम्मच अदरक की पेस्ट और एक चम्मच लहसुन की पेस्ट। उसके बाद हमें इसे अच्छे से भून लेना है और हाँ, मीडियम फ्लेम में इस मसाले को भूनना है। अगर आप देखें कि मसाला नीचे सट रहा है तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, वरना आप तेल में अच्छे से भून लें इसे। तो ये जब ब्राउन हो जाए तो इसमें हमें डाल देना है पानी। लेकिन उससे पहले आप देख सकते हैं कि एक बॉल चावल है और मैं चावल को नाप ली हूँ बॉल से। आप कोई बर्तन से भी नाप सकते हैं ताकि आसानी से आप पानी डाल सकते हैं खुस्का में, और ना ज़्यादा होगा और ना ही कम होगा, आप नाप कर डालें। तो ये देखिए अच्छे से ये भुना चुका है। अब हमें इसमें क्या करना है, पानी डाल देना है। तो एक बॉल चावल की जगह में हमें दो बॉल पानी डालना है। तो चावल जितना था उसका सेम नाप का पानी ऐड करना है। तो आप देख सकते हैं दो बॉल पानी डाल दी हूँ। अब इसमें हमें डाल देना है नमक। तो आप अपने चावल के हिसाब से नमक ऐड कर सकते हैं और मैं यहाँ पे एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ अंदाज से। अब हमें क्या करना है, ढक्कन को ढक देना है जब तक पानी बॉयल ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं पानी बॉयल हो चुका है और मैं चावल को पहले से ही धोकर छन्नी में छान कर रख दी थी। अब हमें क्या करना है, चावल को बॉयल पानी में डाल देना है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हाँ, ध्यान रहे गैस का फ्लेम को यहाँ पे हाई रखना है। इसे तीन से चार बार अच्छे से चला लेना है। उसके बाद ढक्कन को ढक देना है। थोड़ी देर में हमें खोल कर देखना होगा कि पानी कितना है। अभी भी थोड़ा पानी है तो एक से दो बार चला लेते हैं। उसके बाद ढक्कन को फिर से ढककर छोड़ देना होगा। और हाँ, यहाँ पे आपको खड़े रहने की ज़रूरत है ताकि नीचे सटे ना। फिर से हमें क्या करना है, खोल कर देखना है। तो आप देख सकते हैं पानी सूख गया है और हमें यहाँ पे भी सेम प्रोसेस करना है। एक से दो बार इसी तरीके से हमें चला लेना है। उसके बाद हमें क्या करना होगा, इसे दम में देना होगा। यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम को लो करते हुए पंद्रह मिनट के लिए दम में देकर छोड़ना होगा। अगर आप चाहते हैं कोई भारी सामान रखे तो रख सकते हो, वरना इसी तरीके से ढक दे। तो पंद्रह मिनट हो चुका है। ये देखिए खुस्का बनकर रेडी है। यहाँ पे भी हमें अच्छे से एक से दो बार मिक्स कर लेना है। और हाँ, यहाँ पे मैं मिनी मोगरा चावल से खुस्का बनाई हूँ। ये बहुत ही डिलीशियस बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसी तरीके से एक से दो बार मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें डालना होगा ऑरेंज कलर। मैं जब छोटी थी ना तो मम्मी यही खुस्का बनाती थी और वाकई में ये बहुत टेस्टी बनती थी। अब हमें क्या करना है, ऑरेंज कलर को इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर में स्प्रिंकल कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है ना, प्याज को डाल देना है बिरयानी करके। तो इस तरीके से मैं प्याज को पहले से ही बिरयानी बना कर रखी थी। इसके ऊपर हमें इसे भी डाल देना है ताकि इसकी लुक भी अच्छी आए और इसकी टेस्ट और भी बढ़ जाए। तो फ्रेंड्स गर्मा गर्म खुस्का बनकर रेडी है और इसके साथ ना मैं मटन आलू के सिरवा बनाई हूँ और बहुत जल्द मैं आप सबसे शेयर करने वाली हूँ। अगर मेरी खुस्का वाली रेसिपी पसंद आ जाए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कर दे और जो न्यू है मेरी रेसिपी देख रहे हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करें, मीन्स सब्सक्राइब कर दे और हाँ बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मेरी नई नई वीडियो की रेसिपी आपको मिलती रहे। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.